Hello students, welcome to VAYU LEARNING। आज स्टार्ट करेंगे क्लास इलेवन का Chapter 2 biological classification। तो देखो, चैप्टर का नाम है बायोलॉजिकल classification। तो बायोलॉजिकल classification में हम क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में कि किस तरह से Introduction में अगर हम आज की बात करें तो इसमें हम ये देखेंगे कि, अ, किस तरह से अलग-अलग साइंटिस्ट जो थे वो आए और उन्होंने अपने अकॉर्डिंग जो है वो अलग-अलग लिविंग ऑर्गेनिजम्स को क्लासीफाई किया था। किस तरह से, किसी ने 2 में किया तो 3 में किया, किसी ने 5 में किया। ठीक है, तो ये आज हम थोड़ा सा पढ़ने वाले हैं। तो लीनियस के टाइम की अगर हम बात करें तो इस समय आया था 2 kingdom classification, जिसमें हमने क्या किया था, एक किंगडम में Plantae था और दूसरे किंगडम में Animalia था। यानी जो भी प्लांट्स हैं उनको Plantae किंगडम में डाल दिया और जितने भी एनिमल्स मिले उनको एनिमल किंगडम में डाल दिया। यानी ये जो classification था ये बहुत आसानी से हो गया, लेकिन इसमें बहुत सारे ड्रॉबैक्स थे, इस वजह से इसमें बहुत सारे चेंजेस करके नए किंगडम्स जो थे वो लाए गए। ठीक है, तो अब इसमें प्रॉब्लम्स क्या थी कि जैसे इन्होंने इसमें बताया ही नहीं यूकैरियोट्स कौन से हैं, प्रोकैरियोट्स कौन से हैं, ये तो पता ही नहीं। ठीक, इसके अंदर एक ये भी प्रॉब्लम थी कौन जो है वो फोटोसिंथेटिक है, कौन जो है वो नॉन फोटोसिंथेटिक है, इस बारे में भी इन्होंने कोई बात ही नहीं करी, ये भी एक प्रॉब्लम आ रही थी। ठीक है, और इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही थी, जैसे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, ये तो देखो पता ही होता है कि यूनिसेलुलर ये है, ये मल्टी सेलुलर, ये सब तो पता ही नहीं था कि कौन सा मल्टी सेलुलर है और कौन सा यूनिसेलुलर, इसके बारे में भी नहीं बताया। ठीक है, कुछ ऑर्गेनिजम्स तो ऐसे थे जो Plantae के अंदर भी नहीं फॉल हो रहे थे और एनिमल्स Animalia में भी नहीं आ रहे थे, यानी उनकी कोई कैटेगरी ही नहीं थी। ठीक है, तो उन ऑर्गेनिजम्स के बारे में तो बात ही नहीं की। ठीक, फिर और क्या प्रॉब्लम्स थी कि जैसे प्लांट का सेल स्ट्रक्चर किस तरह का है, इसके बारे में भी उन्होंने नहीं बताया। उन्होंने ये भी नहीं बताया कि इनमें न्यूट्रिशन किस तरह का होगा, इस बारे में भी बात नहीं करी। रिप्रोडक्शन किस तरह का होता है, इस बारे में भी कुछ बात नहीं करी। यानी बहुत सारे जो थे ड्रॉबैक्स थे, इस वजह से चेंजेस करने पड़े। ओके, और फिर जो है वो अलग-अलग, अ, किंग, अ, जो classification के जो साइंटिस्ट थे, अलग-अलग साइंटिस्ट, उन्होंने फिर अपने अकॉर्डिंग और क्लासीफाई किया, मॉडिफाई किया। अब एक और साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या किया, 2 किंगडम में बहुत सारे चेंजेस जो थे जो नहीं हुए थे, ठीक है, जो जो बेस हमें चाहिए थे उसमें वो सारे बेसिस को इन्होंने लिया और 5 किंगडम में क्लासीफाई कर दिया ऑर्गेनिजम्स को। तो ये थे रॉबर्ट एच विटेकर। 1969 में इन्होंने 5 kingdom classification दिया। देखो इन्होंने वो सारे कैरेक्टर्स लिए थे, क्या-क्या चीज़ें इन्होंने ली थी, बेस क्या था इनका classification का, सेल स्ट्रक्चर किस तरह का है, body organisation, reproduction, nutrition, evolutionary relationship, ये सारी चीज़ें जो 2 किंगडम में नहीं थी उन सब चीज़ों को लेकर इन्होंने ऑर्गेनिजम्स को 5 किंगडम में क्लासीफाई किया। तो कौन-कौन से किंगडम थे वो, Monera, Protista, fungi, Plantae and Animalia. Plantae Animalia तो 2 किंगडम में दिया था, लेकिन ये 3 जो थे ये इन्होंने ऐड किए। ओके, अब यहाँ पर इस तरह से इन्होंने जो था वो डिवाइड किया था। Monera जो था इसमें यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स थे और वो प्रोकैरियोटिक, ठीक है। Protista में भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स थे लेकिन वो सभी यूकैरियोट्स थे। अब Plantae, Animalia और fungi, इन सब में जो ऑर्गेनिजम्स थे वो कैसे थे, वो मल्टी सेलुलर थे और वो सभी कैसे थे, यूकैरियोटिक।
तो इस बेस पे इन्होंने जो था वो फाइव kingdom classification system दिया। अब क्या था, जैसे फाइव kingdom classification दिया गया, ऐसे ही सिक्स किंगडम और थ्री डोमेन classification दिया गया। तो पहले बात करते हैं यहाँ पे डोमेन की। देखो हमने क्या पढ़ा था, जब हमने फर्स्ट चैप्टर में हायरार्की पढ़ी थी तो उसमें क्या सीक्वेंस था, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, इस तरह का था, ठीक है। तो किंगडम जो थी वो सबसे हाईएस्ट कैटेगरी थी। किंगडम के भी ऊपर एक कैटेगरी होती है जिसको हम बोलते हैं डोमेन, ठीक है। तो ऐसे होगा domain, kingdom, phylum, classification, order, family, genus, species, okay. तो यहाँ पर इसलिए हमने इसको बोला थ्री डोमेन सिस्टम। तो यहाँ क्या किया गया, इन्होंने कार्ल वूल्स ने ये दिया था three domain system, Carl Woese ने दिया था थ्री डोमेन सिस्टम और सिक्स किंगडम हम इसको बोल सकते हैं। इसमें इन्होंने किया क्या, जैसे फाइव किंगडम में जो Monera था ना, जिसमें प्रोकैरियोट्स आ रहे थे, इस Monera को ना दो डोमेन्स में डिवाइड कर दिया। एक डोमेन में बैक्टीरिया आ गए और दूसरे डोमेन में आर्के बैक्टीरिया आ गए, ठीक है। इस तरह से इन्होंने डिवाइड कर दिया इसको, आर्के बैक्टीरिया और बैक्टीरिया, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने Monera को डिवाइड कर दिया बस। अब ऐसे इसके दो किंगडम बन गए, ये एक अलग किंगडम के अंदर आ गया, ये एक अलग किंगडम के अंदर आ गया, और बाकी किंगडम हमारे Protista, fungi, Animalia और Plantae, ये तो पहले से ही थे। तो ये चार किंगडम और बाकी ये दो किंगडम, तो बन गया ऐसे सिक्स kingdom classification, ठीक। अब ये Monera है तो हमने अभी पढ़ा था Monera कैसा है, प्रोकैरियोट है, यूनिसेलुलर है, तो ये सब प्रोकैरियोट और यूनिसेलुलर थे और बाकी ये सब मल्टी सेलुलर और यूकैरियोटिक थे, ठीक है। तो इस तरह का इन्होंने सिस्टम दिया था सिक्स किंगडम और थ्री डोमेन classification, जिसमें Monera को डिवाइड किया गया बैक्टीरिया में और आर्किया बैक्टीरिया में, और Protista अलग था, ठीक है, Plantae, fungi और Animalia. तो इस तरह से इन्होंने सिक्स kingdom classification दे दिया और थ्री डोमेन classification. में हम क्या करेंगे, जो फाइव kingdom classification है उसमें तीन किंगडम पढ़ेंगे, ठीक है। कौन सा कौन सा किंगडम हम पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे Monera, Protista और fungi. बाकी Plantae और Animalia को हम थर्ड और फोर्थ चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी हम क्या देखते हैं कि जो फाइव kingdom classification है इसमें किस तरह से धीरे धीरे इंप्रूवमेंट करेंगे, मतलब क्या प्रॉब्लम्स थी और फिर कैसे इंप्रूवमेंट करे गए, और कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो हम देख लेते हैं जो आपके NCERT में जो टेबल दिया गया है, ठीक है, उसके बारे में हम बात करते हैं। देखो बहुत सारे जो classification सिस्टम्स थे इन्होंने क्या किया था, प्लांट्स के ही अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स को रखा था। जैसे जो बैक्टीरिया है उसको भी प्लांट्स में डाल दिया, ब्लू ग्रीन एल्गी जो है, जो साइनोबैक्टीरिया होता है, ठीक है, उसको भी प्लांट्स के अंदर डाल दिया, इन्होंने fungi को भी प्लांट्स के अंदर डाल दिया, इन्होंने एंजियोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स सबको प्लांट्स के अंदर डाल दिया, ठीक है। किस बेसिस पे कि सबके अंदर क्या प्रेजेंट है, सेल वॉल प्रेजेंट है। बस ये देखा और क्या कहा कि भाई चलो ये सब जो है ये प्लांट्स के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। और क्या किया गया कि जैसे स्पायरोगायरा था, स्पायरोगायरा जो था इसको और क्लैमाइडोमोनास को, क्योंकि ये दोनों ही यूनिसेलुलर हैं, क्लैमाइडोमोनास और स्पायरोगायरा, ये दोनों यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, तो इनको क्या किया गया, इनको एल्गी के अंदर डाल दिया गया, ठीक है, ऐसा किया गया। फिर देखा गया कि भाई जो fungi होती है, सेल वॉल तो इस पर प्रेजेंट है और प्लांट्स के अंदर भी प्रेजेंट है, जो ग्रीन प्लांट्स हैं उनके अंदर भी, लेकिन जो fungi की सेल वॉल है ना वो काइटिन की बनी हुई है, ठीक है। ये फाइव kingdom classification ने इंप्रूवमेंट किया कि fungi की सेल वॉल काइटिन की बनी है तो इसको तो एक सेपरेट किंगडम में डालना चाहिए, तो इसको एक सेपरेट किंगडम दिया गया fungi को, ठीक है। और प्लांट्स के अंदर जो है वो सेल वॉल किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है, तो इनका Plantae में था। ओके, ये इंप्रूवमेंट फाइव किंगडम में किया गया। और क्या देखा गया कि जैसे Monera है, Monera में जितने भी प्रोकैरियोटिक यूनिसेलुलर थे वो सब जो थे वो Monera में डाले गए। Protista में क्या किया गया, जितने भी यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स थे वो Protista में डाल दिया गया, ठीक है, Protista, इनको Protista में डाला गया। जैसे क्लैमाइडोमोनास को एल्गी में डाला था, ठीक है, उसको क्या किया गया, उसको एल्गी से हटा के किस में डाला गया, क्योंकि वो यूनिसेलुलर तो था लेकिन वो यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक है। इस बेस पे फाइव किंगडम ने क्या किया गया, क्लैमाइडोमोनास को Protista में डाला, अमीबा को जिसको Animalia में डाला था, अमीबा है, पैरामीशियम है, इनको किस में डाल दिया गया था कि भाई एनिमल्स के अंदर डाल दिया इनको, ठीक है। क्लैमाइडोमोनास को एल्गी में डाल दिया गया था, तो इनको सबको हटा के वहाँ से फाइव किंगडम ने क्या किया, अलग से एक किंगडम बनाया जिसका नाम रखा इन्होंने Protista. इसमें वो ऑर्गेनिजम्स आते हैं जो यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स है, तो वो ऑर्गेनिजम्स को इसमें डाल दिया गया, क्लैमाइडोमोनास। ओके, तो इस बेसिस पे जो फाइव kingdom classification सिस्टम था उसने काफ़ी सारा जो है वो इम्प्रूवमेंट किया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, कुछ बेसिक कैरेक्टर्स जो, जो, जो टेबल दिया हुआ है, टेबल 2.1 NCERT में, एक बार उसको भी देख लेते हैं। इसमें फाइव किंगडम के कुछ बेसिक कैरेक्टर्स हैं, जैसे cell type. Cell type Monera में प्रोकैरियोटिक है, ठीक है, Protista, fungi, Plantae, Animalia, इन सब में कैसी है, यूकैरियोटिक, ये हमें ध्यान रखना है। सेल वॉल की बात करें तो प्रोकैरियोट्स की सेल वॉल काफ़ी रिजिड होती है, ठीक है। Monera में जो सेल वॉल होती है ना वो काफ़ी रिजिड होती है, नॉन सेलुलर है, और किसकी बनी होगी, पॉलीसेक्राइड और अमाइनो एसिड की बनी होगी। Protista के अंदर किसी में प्रेजेंट होती है, किसी में एब्सेंट होती है। fungi में सेलुलोज की बनी नहीं होती है, काइटिन की बनी होती है, हमने अभी देखा। Plantae में किसकी बनी होती है, सेलुलोज की, और एनिमल्स के अंदर तो एब्सेंट होती है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन Monera यानी बैक्टीरिया जो है इनके अंदर एब्सेंट होती है। Protista में fungi, Plantae, Animalia इन सब में प्रेजेंट होती है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखें तो इसका भी सेलुलर है, इनका भी सेलुलर है, ठीक है। ये दोनों ही कैसे हैं, सिंगल सेल, यूनिसेलुलर, लेकिन ये सब कैसे हैं, ये सब मल्टी सेलुलर है, fungi, Plantae, Animalia. अब इनमें क्या है, मल्टी सेलुलर लेकिन लूज टिश्यू है, बट यहाँ पे क्या है, टिश्यू ऑर्गन्स प्रेजेंट है। Animalia में क्या है, टिश्यू ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम भी प्रेजेंट है, ठीक है। और मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखें तो यहाँ पे ऑटोट्रॉपिक भी और हेटेरोट्रॉपिक भी। ऑटोट्रॉपिक में यहाँ पे कीमोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स भी और फोटोसिंथेटिक भी हैं। हेटेरोट्रॉपिक में सेप्रोफिटिक भी हैं और पैरासिटिक भी हैं, दोनों टाइप के हैं।
Protista में क्या है, सिर्फ ऑटोट्रॉपिक, नहीं इसमें सॉरी Protista में भी ऑटोट्रॉपिक और हेटरोट्रॉपिक दोनों है, लेकिन ऑटोट्रॉप में सिर्फ फोटोसिंथेटिक है, ठीक है। fungi के अंदर सिर्फ और सिर्फ हेटरोट्रॉपिक आएंगे, जिसमें सेप्रोफिटिक और parasitic mode of nutrition show करते हैं। Plantae में आएगा ऑटोट्रॉपिक और ऑटोट्रॉपिक में भी यहाँ पे सिर्फ फोटोसिंथेटिक आ रहे हैं, ठीक है। Animalia में हेटरोट्रॉपिक और हेटरोट्रॉपिक में होलोजोइक और सेप्रोफिटिक। देखो ये तो ध्यान ही रहेगा कि एनिमल्स में और fungi दोनों में हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होती है, ठीक है। प्लांट्स है तो इसमें सिर्फ ऑटो ऑटोट्रॉपिक होगी और वो भी कौन सी होगी, फोटोसिंथेटिक। सिर्फ Monera ऐसा है जिसमें ऑटोट्रॉपिक में कीमोसिंथेटिक फोटोसिंथेटिक दोनों आएंगी और हेटरोट्रॉपिक में सेप्रोफिटिक और पैरासिटिक दोनों आएंगी। तो ध्यान में क्या रखना है, देखो प्लांट्स और एनिमल्स का तो अपने आप लिख लोगे, fungi का भी लिख लोगे, सिर्फ Monera ध्यान रखो और ज़्यादा से ज़्यादा Protista ध्यान रख लो, बस इतना ही ध्यान रखना है। तो अपने आप ये बेसिक फीचर्स याद हो जाएंगे जिसके बेस पे बहुत सारे कैरेक्टर्स जो है वो हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये था आज का टॉपिक, थोड़ा सा एक Introduction इस चैप्टर का। नेक्स्ट क्लास में जो है वो हम Monera स्टडी करेंगे, ठीक है।